उम्र 66, एहमद नगर के रहिवासी, उनको एक दिन खून की उल्टी होने लगे, स्तानिक तद्नियों के पास दिखाने पर सोनोग्राफी रिपोर्ट निकाले, तब उनको लिवर शिरॉसिस हुआ है ऐसे पता चला, बीमारी के चलते मुझे बहुत असकती आ गई थी, कमजोरी हो गई थी और मेरा पजन भी कम हो गए था, उनके दाय किड्नी पे उसका इफेक्ट होकर किड्नी का साइज कम हुआ था, उन्होंने स्तानिक तद्नियों के पास चार साल उपचार लिये, लेकिन वहाँ पे कुछ फ लेकिन उधर भी कुछ फरक नहीं पड़ा, उनका चलना, फिरना और बोलना बंध हो गया था, उनकी हलचल बिलकुल बंध हो गई थी, मेरे माग को खुन की उल्टी हो गई, फिर हमने डॉक्टर को दिखाया, हमारे स्तानिक डॉक्टर ने बताया कि लिवर सिरॉसिस का प्र और कोई दूसरा आप्शन नहीं है, ऐसे बताया गया, हमको डॉक्टर ने बताया कि लिवर चेंज करना पड़ेगा, फिर हमने मौडरन होमेपती के डॉक्टर विजे कुमार मानी सर इनके पास आ गए, डॉक्टर सर ने बताया कि आप टेंशन मत लो, लिवर पुरी तरह से टिक हो जाएगा, नवेंबर में उन्होंने मौडरन होमेपती के दवाई लेना शुरू किया, दवाई शुरू करने के बाद आट दिनों में ही उनको अच्छा लगने लगा, मेरे मा को विक्निस था, चल नहीं पा रही थी, बोल नहीं पा रही थी, मौडरन होमेपती की दिनों में ही फर्क पड़ने लगा, खुद के काम खुद करने लगी, ये सब देखकर हम सब अश्चरे हो गए, सो प्रतिशत ये दवाई काम करती हैं, उनके तब्यत में सुधारना होने लगी, उनकी ठकान कम हो गई, उनको खाना जाने लगा, उनके शरीर में एमोनिया और HB सामान्य रूप में आ गए, वो अब चलने लगी है, उनको पहले होने वाले सब दर्थ खतम हो गए है, अब वे मौडन होमेपती के दवाई से सामान्य जीवन जी रहे हैं, अब मुझे कोई तकलिफ नहीं है, मैं खा सकती हूँ, पी सकती हूँ, मेरे सारे काम कर सकती पहले से मुझे अभी बहुत ठीक हो गया है, मैं अच्छा महसूस करने लगी हूँ, मौडन होमेपती की दवाई आप सभी को लेनी चाहिए, और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, मा जो अलोपती की दवाई ले रही थी, वो अब नहीं लेती है, वो सिर्फ मौडन होम मौडन होमेपती की दवाई लेती है, और इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है, और वो पूरी तरह से ठीक हो गई है,